हार्दिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे बच्चों। आज इस वीडियो में हम 15 percent all India quota veterinary course की कैटेगरी वाइज Cutoff के बारे में बात करेंगे कि क्या रह सकती है इस course के लिए Cutoff. तो मैं आपको बता दूँ कि इस course के लिए जो Counselling की जाती है वो वीसीआई द्वारा Counselling करवाई जाती है। इसमें चार राउंड Counselling के होते हैं, तीन राउंड ऑनलाइन होते हैं और जो फोर्थ राउंड होता है stray vacancy round वो ऑफलाइन होता है। अभी इसकी कैटेगरी वाइज Cutoff क्या रह सकती है इस साल के लिए, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर किसी कैंडिडेट्स को MBBS नहीं मिलता है तो उसको कौन से course में admission लेना चाहिए, कौन सा course बेटर है, उसको Veterinary में admission लेना चाहिए या bds में लेना चाहिए या bms में लेना चाहिए या फिर बीएससी नर्सिंग में लेना चाहिए, कौन सा course बेटर रहेगा MBBS के बाद। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूँ। एक्सपेक्टेड Cutoff देखने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें जो all india quota की बुक है, state quota की बुक है, ayush और Veterinary की बुक है। इसमें 2023 के लिए चॉइस लिस्ट भी दे रखी है, चार साल की प्रीवियस ईयर की Cutoff भी दे रखी है और इसमें जो ओपन स्टेट हैं उसके बारे में भी समझाया गया है। इसमें स्टेट की Counselling के लिए भी बुक है जिसमें बॉन्ड वगैरह के बारे में डिटेल्स, सीट्स कितनी है, fees कितनी है, Counselling प्रोसेस क्या है अलग हर एक स्टेट का, ये सारा सब कुछ इस बुक में समझाया गया है। स्टेट की बुक में अदर स्टेट यानी कि अदर स्टेट के private में जो कैंडिडेट admission लेना चाहते हैं उसके लिए कहाँ कहाँ फैसिलिटी, क्या fees रहेगी, ये सब बताया गया है। तो मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब बात करें हम एक्सपेक्टेड Cutoff की, क्या एक्सपेक्टेड Cutoff रह सकती है 23 के लिए Veterinary course के लिए। तो इसमें दो प्रकार की सीटें होती हैं। all india quota की जब Counselling करवाई जाती है वीसीआई द्वारा तो इसमें दो प्रकार की सीटें होती हैं, एक होती है government और एक होती है private. Private की पाँच कॉलेजेज हैं जिनकी fees काफी ज्यादा है, यानी कि पाँच से छह लाख रुपए के बीच में तो इनकी ट्यूशन fees है। इसके अलावा आपका हॉस्टल वगैरह, मेस वगैरह सब कुछ मिला के ये छह से सात लाख के बीच में पड़ जाता है। इसका टोटल एक्सपेंस है वो छह से सात लाख के बीच में अगर आप इन private कॉलेजेस में admission लेना चाहते हैं, private Veterinary कॉलेजेस में, तो इतना सारा खर्च इनमें आ जाता है। अभी government की Cutoff क्या रह सकती है, तो मैंने ये लास्ट राउंड की Cutoff प्रेडिक्ट की है। बाकी आप पिछले साल की Cutoff हमारी बुक से देख सकते हैं, पिछले 04 सालों में क्या Cutoff रही है। इस साल जो Cutoff रहेगी वो पिछले साल जैसी ही Cutoff रहेगी। तो कौन सी कॉलेज की कितनी Cutoff रही है आप देख सकते हैं, कौन सी कॉलेज कौन से स्टेट में है, उसकी fees कितनी है, ये सारी डिटेल्स उसमें है। अभी government के लिए यूआर कैटेगरी की 490 Cutoff रह सकती है, 490 Cutoff रह सकती है। ये Cutoff लास्ट राउंड की Cutoff है जो ऑफलाइन राउंड होता है। लास्ट राउंड की Cutoff जो ऑफलाइन होता है, first round, second round, mop up round, ये सारे ऑनलाइन होते हैं, लेकिन जो लास्ट राउंड होता है स्ट्रे वैकेंसी वो ऑफलाइन होता है और उसी की Cutoff मैंने यहाँ प्रेडिक्ट की है आपको। ईडब्ल्यूएस के लिए 485 रह सकती है, ओबीसी के लिए 480 Cutoff रह सकती है, एससी के लिए 270 Cutoff रह सकती है, एसटी के लिए 250 Cutoff रह सकती है। यहाँ पर government की कंडीशन में, government कॉलेज के लिए, government Veterinary कॉलेज के लिए। अब जो 5 Veterinary private कॉलेज हैं, 2 राजस्थान के हैं, इसके बाद में रोहतक का है एक कॉलेज, पंजाब का एक कॉलेज है, तो ये टोटल 5 कॉलेज हैं जिनकी fees 5 से 6 लाख के बीच में पड़ती है। अगर इनकी हम Cutoff देखें, all india quota से ही इन कॉलेजों की Counselling होती है, तो इसमें 300 यूआर कैटेगरी की Cutoff जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 255 जा सकती है, ओबीसी की 240 जा सकती है, एससी कैटेगरी की 100 और एसटी की 120। ये 2-3 सालों में हमें ये देखने में आया है कि जो private कॉलेजेज हैं उनकी एससी कैटेगरी की Cutoff कम जाती है, ज्यादा fees वाली जो कॉलेज है, लेकिन एसटी कैटेगरी की Cutoff ज्यादा जाती है। ये प्रीवियस ईयर में हमें देखने को मिला है। बाकी जो डिटेल्स हैं वो आप हमारी वेबसाइट से बुक डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। इसमें बुक के अंदर सारी सब कुछ दिया हुआ है, कौन से कॉलेज की कितनी fees है, प्रीवियस ईयर में कितनी Cutoff गई हुई है उनकी। तो ये जानकारी थी Veterinary course के बारे में। बाकी समय-समय पर हम अपडेट लेके आते रहते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन, नीट रिलेटेड अपडेट्स, सारी इंफॉर्मेशन हमारे चैनल पर ऑथेंटिक मिलेंगी। तो आप चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।